अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मई मंथ की एनर्जीज को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कि मई 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं वर्गोस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द फिनिक्स। और ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से कुछ इश्यूज अगर रह रहे थे तो कहीं मई स्टार्टिंग में आप उन इश्यूज, उन मसलों को ख़त्म करके नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। ये इश्यूज, ये मसले सबके लिए डिफ़र करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है आपके और आपके Partner के बीच में डिसएग्रीमेंट्स हो रहे थे, या फिर उतनी बातचीत नहीं हो रही थी, या फिर आप उतना फील उनके लिए नहीं कर रहे थे। और अगर देखिए ऐसा है तो कहीं मई स्टार्टिंग में आपकी फीलिंग्स फिर से उनके लिए जागती हुई दिख रही हैं। जो भी इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करके, उनको ख़त्म करके नए सिरे से आप चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। किसी चीज़ को लेकर अगर आप बहुत फिक्सेटेड हो रहे थे, बहुत रिजिड हो रहे थे, तो कहीं आपका मन भी you know बदलता हुआ दिख रहा है मई स्टार्टिंग में। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। आपकी तरफ से हो सकता है ज़्यादा एक प्यार, मोहब्बत, लव फीलिंग्स वाले मैसेजेस आपके Partner को जा रहे हैं। और देखिए इन द प्रोसेस थोड़ा सा इमेच्योर आपकी फीलिंग्स, थोड़े से इमेच्योर आपके सेंटिमेंट्स रहते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। हार्ट विद अ की का कार्ड कहीं वेलकमिंग लव की बात करता है, meeting the one, open your heart, getting together perfect की बात करता है। और कुछ ऐसी ही आपकी एनर्जीज वर्गोज मिड मई में या मई मंथ में रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे आपको ऐसा लग सकता है कि यही वो इंसान हैं जिनको आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। और कहीं देखिए उनकी तरफ से जो भी एक अफेक्शन आ रहा है आप बहुत अच्छे से उसको वेलकम कर रहे हैं। कहीं देखिए उनके साथ ज़्यादा कनेक्ट करना चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी आपको ऐसा लग सकता है कि भाई ये परफेक्ट इंसान आपके लिए हैं। और कहीं आप long term you know goals बनाना चाह रहे हैं, फ्यूचर की अपने Partner के साथ प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लेकिन इससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं, यानी कि आप उतना लॉन्ग टर्म प्लान नहीं कर पा रहे हैं, उतना फ्यूचर की प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं। इसके लिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे।
और देखिए ये कार्ड कहता है कि इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी मिड मे में एक अकेलापन सा आप महसूस कर सकते हैं। और कहीं देखिए जो भी हाल फिलहाल चीज़ें हो रही हैं, करंटली चीज़ें हो रही हैं, उन पे इतना फोकस ना करके फ्यूचर के बारे में आप ज़्यादा सोचना चाह रहे हैं, फ्यूचर को ज़्यादा प्लान करना चाह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी छोटे मोटे इश्यूज़ इससे रिलेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। एंड एंड मे के लिए abundance and seven of wands का कार्ड कहता है जो भी इश्यूज मसले हों आप उनसे घबरा नहीं रहे हैं, आप अपनी तरफ से पूरा एफर्ट, पूरा एक्शन, पूरा इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक विल पावर, बहुत एक डिटर्मिनेशन चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए या फिर जैसे मैंने आपको अभी बताया फ्यूचर प्लान करने के लिए आप लेते हुए दिख रहे हैं। अबंडेंस का card keep a positive mindset की बात करता है, manifest exactly what you want, gratitude, bliss की भी बात करता है। और ऐसी ही एनर्जीज में वर्गोज एंड मे में या मे मंथ में आप वाइब्रेट करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए नटशेल में मैं आपको यही कहूँगी कि एक लव, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि आपके Partner ही वो इंसान हैं जिनके साथ आप अपना फ्यूचर चाहते हैं या फिर वो परफेक्ट हैं और लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, इश्यूज मसले हैं, लेकिन आप अपनी तरफ से पूरा एफर्ट कर रहे हैं, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रख रहे हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन की टेक्निक्स भी हो सकता है कुछ वर्गोज अप्लाई कर रहे हों। और अब देखते हैं वर्गोज की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर एंग्शियस, फ्रस्ट्रेटेड या फिर ओवर इम्पल्सिव होना चाह रहे हैं या फिर होते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे knight of wands reverse and not enough के कार्ड्स कहते हैं कुछ चेंजेस वो या तो लाना चाह रहे हैं या फिर ला रहे हैं, या फिर उनके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, वो ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज मसले हो रहे हैं। या ओवरऑल के लिए देखिए या तो वो बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव हो रहे हैं किसी चीज़ के लिए, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी कर रहे हैं, या फिर देखिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए जो भी हो रहा है कहीं एक सेटिस्फेक्शन उससे आपके Partner वर्गोज नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एक फ्रस्ट्रेशन, जेलेसी, ईगो इश्यूज भी उनकी तरफ से रहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि उनके मन में आपके लिए प्यार नहीं है। यहाँ पे क्यूपिड्स एरो का card have faith, love is coming, surprise, invitation और मीटिंग की बात करता है। और देखिए हम सब जानते हैं क्यूपिड्स एरो का कार्ड बहुत एक लव, केयर भी महसूस करने की बात करता है, जो कि मन ही मन आपके Partner आपके लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। यानी कि अगेन मैं कहूँगी उनके मन में आपके लिए प्यार है, मोहब्बत है, फीलिंग्स हैं, लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड कहता है एक बैलेंस नहीं वो मेंटेन कर पा रहे हैं। कोई चीज़ या तो ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कर रहे हैं और जो वो चाहते हैं उस पर वो फोकस नहीं कर पा रहे हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। एंड देखिए एंड मे के लिए यहाँ पे two of cups and karmic relationship का कार्ड एक ब्यूटीफुल एनर्जीज की भी बात करता है। अगेन देखिए ये कार्ड कहता है कि आपके साथ शादी, एंगेजमेंट, लिव इन या फिर हमेशा के लिए आपका साथ चाहते हुए दिख रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हुए दिख रहे हैं, डेट पे जाना चाहते हुए दिख रहे हैं, आपके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड you know करना चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए नीचे कार्मिक Relationship का कार्ड कहीं टर्मॉइल की बात कर, कहता है, रिजेंटमेंट की बात कर, कहता है, letting go and loving you की बात करता है। तो कुछ चीज़ों को अगर उन्होंने बहुत tightly you know hold on करा हुआ था तो कहीं देखिए मई एंड में उनको ऐसे लग सकता है कि जो भी लेसन्स उनको you know इस Relationship से मिले या फिर इस Relationship की वजह से उनकी जो भी लर्निंग्स ली, उनको फाइनली उन लर्निंग्स को लेना चाहिए और जो भी पॉजिटिव है उसको देखकर आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि कुछ चीज़ें कार्मिक हमारे अकाउंट की वजह से होती हैं। इसके लिए एक एक्सेप्टेंस लाते हुए दिख रहे हैं और आपका साथ हमेशा के लिए या फिर you know in general ही चाहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं वर्गोस कि आपके Partner की क्या, सॉरी मई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहले लाइटनिंग का कार्ड सडन चेंज की बात करता है, सरप्राइज की बात करता है, अपहीवल ट्रांसफॉर्मेशन की भी बात करता है। और आपकी एनर्जीज में वर्गोज हमने देखा था कि you know एक नए सिरे से आप चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। कहीं you know जो भी चीज़ें पीछे बॉदर कर रही थी या जिनकी वजह से इश्यूज़ हो रहे थे उनको आप ख़त्म करके रिजॉल्व करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और यहाँ पे लाइटनिंग का कार्ड कहीं देखिए इन्हीं चेंजेस को सडन तरीके से होने की बात करता है, यानी कि कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि सडनली ये चेंजेस आ रहे हैं। और इन जनरल के लिए हम देखें तो लाइटनिंग का कार्ड चेंजेस की बात करता है, ट्रांसफॉर्मेशन की बात करता है। एंड यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहीं कहता है कि पीछे अगर बहुत एफर्ट कर रहे थे किसी चीज़ के लिए, बहुत मेहनत कर रहे थे, तो कहीं वो एफर्ट, वो मेहनत कम करते हुए दिख रहे हैं। या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि प्रोफेशनल फ्रंट पे पीछे अगर आप बहुत फोकस कर रहे थे तो कहीं you know मई स्टार्टिंग में आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट से अटेंशन या फिर फोकस थोड़ा सा हटा के Relationship पे फोकस करना चाह रहे हैं। ये आप दोनों या आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं वर्गोज। एंड देखिए यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक नई बिगनिंग आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। यहाँ पे कीज ऑन अ रिंग का कार्ड कहता है different different options, different different चीज़ों को आप एक्सप्लोर कर रहे हैं, different different you know again मैं कहूँगी चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, जिससे कि एक नई बिगनिंग, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट इस Relationship में वापस ला पाएँ और उसी के ऊपर फोकस करते हुए दिख रहे हैं अगेन कि कैसे एक ग्रोथ आए, कैसे एक प्रोग्रेस आए, कैसे नए सिरे से चीज़ें शुरू हों। लेकिन कहीं देखिए उतना एक्शन, उतना इनिशिएटिव आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं ले रहे हैं। और अगर मैं आप दोनों के कार्ड्स देखूं वर्गोस, तो आप तो बहुत इनिशिएटिव ले रहे हैं, बहुत एक्शन ले रहे हैं। यहाँ पे सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आपके लिए कहता है आप अगेंस्ट द टाइड जा रहे हैं, जैसे बोलते हैं ना कि पानी के बहाव के अगेंस्ट जा रहे हैं, चीज़ों के अगेंस्ट जा रहे हैं इस Relationship में चीज़ों को बेटर करने के लिए। लेकिन हो सकता है कि आपके Partner आपके लिए एक प्यार मोहब्बत तो महसूस कर रहे हैं, लेकिन उस तरीके से आपको नहीं सपोर्ट कर रहे हैं या फिर you know उस तरीके से एक एक्शन इनिशिएटिव्स वो नहीं ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड पॉज लेने की बात करता है, एक बहुत ज़िद और स्टबन एनर्जीज की भी बात करता है। अगर हम आपके हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आपके लिए मई एंड में कुछ चीज़ों को लेकर एक ज़िद सी रह रही है कि बस अब बहुत हो गया, अब तो you know ये चीज़ को पाना है। ये कोई भी चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए Partner हो सकते हैं, कुछ के लिए Relationship हो सकता है, कुछ के लिए कोई भी और चीज़ हो सकती है। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी एक ज़िद सी इस Relationship में रहती हुई दिख रही है और बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक आगे बढ़ना चाह रहे हैं, यानी कि किसी भी तरीके के रिस्क नहीं लेने चाह रहे हैं। और देखिए ये अगेन मैं कहूँगी आपके Partner की एनर्जीज दिख रही हैं, क्योंकि आपके लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का card out of the way जाके चीज़ों को करने की बात करता है। और देखिए जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा हो, एडिक्शन का कार्ड कहीं कोडिपेंडेंट, ऑब्सेशन, पोजेशन, कंट्रोलिंग की बात करता है। तो देखिए बहुत ज़्यादा आप दोनों को ऐसे लग सकता है कि आदत सी पड़ गई है, एक दूसरे के बगैर रह नहीं पाते हैं, एक दूसरे के बगैर कोई चीज़ सोच नहीं पाते हैं और बहुत पॉजेसिव भी आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन के लिए हो रहे हैं। एक ऑब्सेशन सा you know एक दूसरे के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी आप दोनों की भी एनर्जीज हो सकती हैं या फिर आप दोनों में से किसी एक की रह सकती हैं। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो देखिए आपकी एनर्जीज मुझे ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं वर्गोस, आपके Partner की मिक्स हैं, अप एंड डाउन रहती हुई दिख रही हैं।
एंड देखिए, जो भी अप एंड डाउन उनकी एनर्जीज़ में रहे, एक बात बहुत ही क्लियर है कि उनके मन में आपके लिए प्यार है, फीलिंग है और मई मंथ में बहुत कुछ ग्रेट नहीं होता हुआ दिख रहा है। यानी कि एक नई बिगनिंग या फिर एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लाना तो चाह रहे हैं, लेकिन वर्गोज उस हिसाब से नहीं ला पा रहे हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि हमें अपनी कोशिश करते रहना चाहिए। गीता में भी लिखा है, कर्म करे जाओ, फल की इच्छा मत करो। तो जब तक आप दोनों की एनर्जीज ठीक हैं, आप लोग राइट डायरेक्शन में एफर्ट कर रहे हैं, डेफिनेटली आज नहीं तो कल आप लोग अपनी मंजिल को पा ही लेंगे। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए मई 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।